फिजी के नाडी शहर में पारंपरिक रस्मू रिवाजों के बीच आज बारवे विश्व हिंदी सम्मेलन का शुभारम हुआ भारत के विदेश मंतरी डॉक्टर एस जय शंकर और फिजी के राश्रपती विलियम काटो नेवेरे ने दीप प्रजुलित कर देश दुनिया से आए हिंदी प्रेमियों का स्वागत किया सम्मेलन का आयोजन फिजी सरकार के सहयोग से विदेश मंतरा लेने किया है इसका मुख्य विषय हिंदी पारंपरिक ज्यान से कृत्य मेधा तक है सम्मेलन का आयोजन दुनिया भर में हिंदी के प्रचार प्रसार के साथ लोगों की भाशा बनाने के लिए किया गया है कारिक्रम में फिजी की पारंपरिक का रूप से डॉक्टर एस जैशंकर का भी स्वागत किया गया और कारिक्रम की कुछ जलकिया हम आपको दिखा रहे हैं टीवी स्क्रीन पर किस तरह से यहाँ पर भव्य आयूजन किया गया और पारमपरिक रूप से फिजी में हिंदी महोचसव का आगाज हुआ तो कारिक्रम में फिजी का पारमपरिक का स्वागत पाकर डॉक्टर एस जैशंकर ने भी आभार जताया उन्होंने भारत और फिजी के स्वास्त शांती और सम्रिधी की कामना भी किया साथी प्रथम कावा भी ग्रहन किया इससे पहले कारिक्रम को विदेश राज्य मंत्री वी मुरली धरन और केंद्रिय ग्रह राज्य मंत्री अजय मिश्रा ने भी संबोधित किया सम्मेलन में फिजी के राश्रपती काटो निवेरे ने कहा कि हिंदी सम्मेलन का ये मंच भारत साथ फिजी के एतिहासिक और विशेश सम्मंधों की स्थाई ताकत का जश्न मनाने का एक अनूठा अवसर देता है दोनों देश आर्टिफिश्यल इंटेलिजेंस के साथ हिंदी के विकास पर काम करेंगे ऐसा प्रतिबधता यहां पर जताई गई है विदेश मंतरी डॉक्टर एस जय शंकर और काटो निवेरे ने एक साजह डाक टिकेट भी इस मौके पर जारी किया फिजी पोस्ट के सहयोग से जारी इस डाक टिकेट में हिंदी सम्मेलन के लोगों को उकेरा गया है कारिक्रम में एक समारिका और गगनांचल समेत छे पुस्तकों का भी विमोचन किया गया कारिक्रम में एक।